हेलो फ्रेंड्स, आप लोग जानते हैं कि sadak 2 का ट्रेलर रिलीज हो गया है। शायद आप लोग ये भी जानते होंगे कि इसे 2.5 मिलियन से भी ज़्यादा डिसलाइक मिल चुके हैं। मैं अपनी राय दूं तो ऐसा लग रहा है कि मूवी रिलीज होने से पहले ही इसकी नैया डूब चुकी है। आइए दिखाते हैं आपको यूट्यूबर्स का क्या कहना है इस मूवी को लेकर।
सो, आज हम बात करने वाले हैं sadak 2 के बारे में। ओ सॉरी, सड़क थू के बारे में। ओ सॉरी, ये मूवी तो मेरा थूक भी डिजर्व नहीं करती।
और alia bhatt वो तो हैम कर रही है।
ऊपर वाला को हमने सड़क पे लेके आया हमारे साथ यहाँ पर।
मतलब भगवान को भी आप सड़क पे लेके आए यार, फिल्म को भी आपने सड़क पे लेके आए।
तो देखा आप लोगों ने यूट्यूबर्स की क्या राय है, तो आपको पता चल ही गया होगा कि मूवी की कहानी शुरू होने से पहले ही खत्म हो चुकी है। वहीं साथ-साथ हम आपको बताते चले कि अभिनेत्री कंगना रनौत, जो कि हर मुद्दे पर अपनी प्रतिक्रिया देती हुई दिखती हैं, तो भला अभी क्यों चुप रहे। कंगना को इस फिल्म का एक डायलॉग पसंद नहीं आया, जिसे लेकर कंगना ने ट्वीट पर अपनी प्रतिक्रिया दी है और लिखा है कि अच्छा अवलोकन, क्या वे गुरु को मौलवी या कैलाश घोटाले को मक्का घोटाले में बदल सकते हैं? क्या साधुओं को हत्याओं का इन पूर्व पूर्वग्रहों से कुछ लेना देना है? भारत में पाकिस्तानी दलालों द्वारा धार्मिक घृणा और पूर्वग्रहों को फैलाने की अनुमति क्यों नहीं दी जा रही? इसकी आलोचना करते हुए एक फिल्म समीक्षक ने ट्विटर पर पोस्ट किया है कि ट्रेलर में alia bhatt कहती हैं कि गुरु के बजाय से मैंने अपने आप को खोया है। बस एक बार के लिए क्या आप गुरु शब्द को हटाकर इसे मौलवी या पादरी से बदल कर दिखा सकते हैं मिस्टर भट्ट? कोई चर्चा नहीं है, बस इसे बदल दे और ट्रेलर को फिर से लॉन्च करे, ज्यादा नहीं पूछ रहा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और थोड़ी सी बात कर लेते हैं मूवी के बारे में। नमस्कार, मैं हूं शिखा और आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं the Lollipops में। अब हम बात करते हैं मूवी के बारे में। mahesh bhatt की फिल्म sadak 2 काफी दिनों से इस चर्चा में है। निर्माताओं ने बुधवार को फिल्म sadak 2 का ट्रेलर रिलीज कर दिया है। ये फिल्म 28 अगस्त को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज होगी। फिल्म में alia bhatt, sanjay dutt, आदित्य रॉय कपूर और पूजा भट्ट मेन रोल में है। वहीं आपको बता दें कि फिल्म sadak 2 का निर्देशन mahesh bhatt ने किया है। इस फिल्म में mahesh bhatt लंबे समय के बाद निर्देशन में वापसी कर रहे हैं। इस फिल्म में sanjay dutt, alia bhatt, आदित्य रॉय कपूर के अलावा पूजा भट्ट अहम भूमिका में नजर आएंगे। फिल्म के ट्रेलर को पहले 11 अगस्त को रिलीज किया जाना था। पहले फिल्म sadak 2 सिनेमाघरों में 10 जुलाई को रिलीज होने वाली थी, लेकिन कोरोना के कारण ऐसा नहीं हो पाया। अब आप लोगों की क्या राय है sadak 2 को लेकर, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल the lollipop को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।